नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। So after a long long gap of nine years European Union ने fta की जो ट्रेड टॉक्स हैं उसको india के साथ रिज्यूम किया है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये वाली खबर आज से कुछ ही दिन पहले सामने आई थी, बिजनेस स्टैंडर्ड की ये न्यूज है। After a nine year gap India EU free trade negotiations to see new dawn. Not just that, इस बार जब ट्रेड टॉक्स को फिर से रिज्यूम किया गया है, यूरोपियन यूनियन की एक मेंबर हैं जिन्होंने यहां पर यह कहा है कि india की जो जियोपॉलिटिकल रेलेवेंस है it can hardly be overestimated, यानी कि भारत की जो भू राजनीतिक प्रासंगिकता है उसको शायद ही कम करके आंका जा सकता है। कहने का मतलब साफ है कि india आज के टाइम में जियोपॉलिटिकली इतना रेलेवेंट हो चुका है कि कोई भी उसको इग्नोर नहीं कर सकता है। बात करेंगे इस india EU fta के बारे में, जिसकी बातचीत आज से लगभग 15 साल पहले शुरू हुई थी। क्या वजह थी इसके fta की बातचीत को शुरू करने की, उसको क्यों रोका गया था, और फिर डिस्कस करेंगे कि आज क्यों इसको लेकर फिर से बातचीत दोबारा शुरू हो चुकी है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए telegram channel के माध्यम से कर सकते हैं। ऑल राइट, तो अगर हम लोग थोड़ा बैकग्राउंड समझ लें तो india और यूरोपियन यूनियन का जो आपसी बायलेटरल ट्रेड है वो एक्चुअल में काफी अच्छा खासा है। It has amounted to approximately 116 billion dollars in the financial year 2021-2022। और अगर आप देखें तो इवन दो कितनी सारी ग्लोबल डिसरप्शंस हमें देखने को मिली, कोविड नाइनटीन भी हमें पिछले साल जिसकी सेकेंड वेव देखने को मिली, उन सब के बावजूद भी हमें दोनों देशों के बीच में, दोनों ब्लॉक्स के बीच में रादर मैं कहूंगा, जो एनुअल ग्रोथ था बायलेटरल ट्रेड का, उसमें 43% का हमें एनुअल ग्रोथ देखने को मिला इन द फाइनेंशियल ईयर 21-22। और अगर आप देखें करंटली यूरोपियन यूनियन india का सेकंड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है after USA, and it is also the second largest destination for Indian exports. ये वाला डेटा कभी ना कभी चेंज होता रहता है, कभी ईयू थर्ड पे आता है और कभी सेकंड पे आता है, लेकिन हाँ ये यहीं कहीं घूमता है। और अगर हम लोग बात करें कि ईयू india में क्या-क्या कंट्रीब्यूशन कर रहा है, तो ईयू का india में बहुत ही मोटा कंट्रीब्यूशन है। खास रूप से इसका फॉरेन इन्वेस्टमेंट के रूप में एक बहुत ही मेजर कंट्रीब्यूशन है, बिकॉज पिछले एक दशक के अंदर जो ईयू की इन्वेस्टमेंट फ्लोज थे they have doubled from only 8% to more than 18%, making EU the first foreign investor in India. यानी कि इतना बड़ा जो कोई भी ऐसा फॉरेन इन्वेस्टर नहीं है जितना कि केवल यूरोपियन यूनियन के द्वारा किया जाता है। बल्कि अगर हम इसको क्वांटिफाई करना चाहें तो नियरली 6000 यूरोपियन कंपनीज हैं जो कि india में प्रेजेंट हैं, जो कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली india में approximately 1.75 million jobs and 5 million jobs को रिस्पेक्टिवली प्रोवाइड करती हैं, जो कि अलग-अलग क्षेत्रों में बटी हुई हैं। लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद भी दोनों देशों का ये मानना है, एक तरफ india और दूसरी तरफ यूरोपियन यूनियन का पूरा जो ब्लॉक है, इनका ये मानना है कि हमारी जो ट्रेड रिलेशनशिप है it can do much much better. और इनफैक्ट अगर आप देखें पिछले 15 साल से ही हमारा जो आपसी बायलेटरल ट्रेड है वो खराब नहीं चल रहा था, वो अच्छा ही चल रहा था, लेकिन तब से ये माना जा रहा है कि it can do much much better. और इसी के लिए fta की बात करी गई थी कि fta के चलते हम लोग और भी बेहतर कर सकते हैं। आपको जानकर काफी हैरानी होगी कि पहली बार दोनों इन देशों के बीच में जो fta की बातचीत शुरू हुई थी वो 2007 में हुई थी, टॉक्स शुरू हुई थी, लेकिन ये टॉक्स बहुत ही ज्यादा खिंचती चली गई, खिंचती चली गई एंड 2013 में फाइनली जाकर के टॉक्स को एक बार के लिए रोक दिया गया था, बिकॉज जो आपस में चैलेंजेस थे वो काफी ज्यादा उभर चुके थे। जो सबसे बड़ा चैलेंज था that was the differences on market access. India obviously ये कह रहा था कि हम लोग आपको पूरी मार्केट का एक्सेस नहीं दे पाएंगे, एंड सेकेंडली इंडिया की ही यहाँ पे डिमांड थी ईजियर वीजा एक्सेस रिजीम की, वो भी एक बहुत बड़ा मुद्दा था जिसको लेकर इंडिया ने यहाँ पे बातचीत को रोक दिया था। और अब जुलाई 2022 में 9 इयर्स के गैप के बाद एक बार फिर से ये वाली टॉक्स को रिज्यूम किया गया था, लेकिन जो जुलाई में बातचीत शुरू हुई थी वो केवल एक प्रिलिमिनरी बातचीत थी। आपके सामने यहां पर पीआईबी का मैं कटआउट पेश कर रहा हूं। सेकेंड जुलाई 2022 को India EU conclude first round of negotiations for India EU trade and investment agreement. By the way, ये लोग आपस में साइन करने वाला जो fta है इसको बीटीआईए के रूप से बोलते हैं, that is bilateral trade and investment agreement, ये इसका ऑफिशियल नेम है। और इसका जो सेकेंड राउंड ऑफ नेगोशिएशन है वो होने वाला था अक्टूबर सितंबर के आसपास, जो कि अभी तक फिलहाल नहीं हुआ है, there is still wait on that. लेकिन हाँ, ये न्यूज सामने आई है कि इंडिया और ईयू के बीच में जो ट्रेड नेगोशिएशंस हैं वो अब फिर से ट्रैक पे आ चुकी हैं। मोर इंपॉर्टेंटली यूरोपियन यूनियन अब इंडिया के साथ इस fta या फिर बीटीआईए को साइन करने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुकता भी दिखा रहा है। अब ईयू इतनी उत्सुकता क्यों दिखा रहा है उसी को समझ लेते हैं। सबसे पहली चीज तो जो कोविड नाइनटीन की पैंडेमिक थी उसके चलते बहुत सारी चुनौतियां हैं वो सामने आ चुकी थी। सबसे बड़ी चुनौती ये थी कि यूरोपियन यूनियन को ये रियलाइज हुआ कि हम लोग अपनी सप्लाई चेन्स के लिए चाइना के ऊपर निर्भर नहीं कर सकते हैं। That is one major factor जिसके चलते आज ईयू इंडिया के नजदीक आने की कोशिश कर रहा है। सेकेंडली, आपको मालूम होगा कि ईस्टर्न europe में जो टेंशन चल रही हैं रशिया और यूक्रेन के बीच में, उसका अगर सबसे ज्यादा इंपैक्ट किसी के भी ऊपर आया है then that is European Union, and उसके चलते जो पूरा का पूरा ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर है वही एक तरीके से बदल चुका है। और इसके बीच भी they are now coming close to India, जो कि इस पूरे के पूरे युद्ध के चलते, पूरे के पूरे तनाव के चलते रिलेटिवली अनअफेक्टेड है। उसके बाद नॉट जस्ट दैट, इनका यह भी मानना है कि the world is witnessing an energy crisis and a food crisis, और अगर इंडिया और ईयू आपस में आते हैं तो उस केस में हम लोग इस तरह के संकटों से अच्छे तरीके से जूझ सकते हैं। ये तो हुए कुछ ब्रॉड कारण, लेकिन कुछ बहुत ही स्पेसिफिक कारण जो कि इनके द्वारा दिए गए हैं, और ये किसी और के द्वारा नहीं बल्कि यूरोपियन यूनियन की ही एक एमईपी member of European Parliament हैं, उन्होंने कहा है that India is the world's largest democracy और ये एक इंपॉर्टेंट लाइक माइंडेड पार्टनर है। सेकेंडली, इनका ये मानना है कि जो इंडिया की लोकेशन है ये इतनी ज़्यादा जियो स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट है in the Indo Pacific region कि इंडिया रशिया और चाइना दोनों के ही करीब है, जिनसे आज वेस्टर्न कंट्रीज और यूरोपियन यूनियन आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से टेंशन्स बढ़ी हुई हैं with respect to Russia also and with respect to China also. And that is where she went on to said कि इंडिया की जो जियोपॉलिटिकल रेलेवेंस है it can hardly be over estimated, यानी कि इंडिया की जो भू राजनीतिक जो प्रासंगिकता है उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता है। एंड अगर आप देखें तो इन्होंने इस चीज को भी एक्नॉलेज किया है कि इंडिया आज की डेट में फास्टेस्ट ग्रोइंग इमर्जिंग इकोनॉमी है। आपको मालूम होगा आईएमएफ ने एक टाइम पे कहा था कि इंडिया की जो जीडीपी का ग्रोथ रेट है वो 8% के ऊपर रहने वाला है। हालांकि इस अगेन आंकड़े को नीचे लाया गया है, बट फिर भी उसके बावजूद भी ये माना जा रहा है कि इमर्जिंग इकोनॉमीज में India is still going to be the fastest growing economy. बल्कि आईएमएफ ने यहाँ पे ये भी कहा है कि यूएसए और चाइना के बाद इंडिया थर्ड बिगेस्ट इकोनॉमी बनने वाला है आने वाले मात्र 5 सालों में। आपको मालूम ही होगा कि इंडिया ऑलरेडी यूके को सरपास कर चुका है as the fifth largest economy. ये सभी के सभी फैक्टर्स एक तरीके से यूरोपियन यूनियन को आज के टाइम में पुश कर रहे हैं कि वो इंडिया के साथ इस fta को दोबारा से बातचीत को शुरू करे। तो क्या इसमें चैलेंजेस नहीं है? जी हाँ, इसमें चैलेंजेस भी हैं और इनफैक्ट ये वाले चैलेंजेस 9 साल पहले भी थे और अभी भी ये सामने आने वाले हैं। चैलेंजेस की लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन मैंने दो सबसे प्रमुख चैलेंजेस हैं जिनके बारे में यहां ब्रीफली बात करूंगा। पहला चैलेंज है बैरियर्स को लेकर, that is tariff and non tariff barriers. European Union इस चीज से नाखुश है कि इंडिया बेसिकली अपनी मार्केट के लिए जो वाइन्स और कार्स हैं उसके लिए 60 टू 100% के टैरिफ्स को इंपोर्ट करता है। आपने कई बार देखा होगा कि जर्मन गाड़ियां जो कि वहां पे मिडिल क्लास के लोग इस्तेमाल करते हैं वो इंडिया में काफी महंगी आती हैं, जो और जो यूरोप में आने वाली जो वाइन है अगर वो इंडिया तक पहुंचती है तो काफी महंगी हो जाती है। और सिमिलर तरीके से इंडिया भी टैरिफ नॉन टैरिफ बैरियर्स को लेकर काफी नाखुश है, बिकॉज इंडिया के कई सारे जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हैं और जो इंडिया के फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स हैं, इन दोनों के ऊपर यूरोप के द्वारा कई सारे नॉन टैरिफ बैरियर्स को इंपोज किया गया है। एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में यूरोप ने कई बार सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी मेजर्स के तहत इन बैरियर्स को इंपोज किया है। आज से लगभग 8 साल पहले की बात है, यूरोपियन यूनियन के द्वारा इंडिया के अल्फांसो मैंगोस और 4 और सब्जियों को बैन किया गया था, जिसमें कि एग प्लांट था, टारो प्लांट था, बिटर गोर्ड थी और स्नेक गोर्ड थी। ये बेसिकली हमारे फार्मर्स के लिए बहुत बड़ा झटका था और एक तरीके से इंडिया ईयू के रिलेशनशिप के लिए भी बहुत बड़ा झटका था और इंडिया इन चीजों को लेकर नाखुश है। और इंडिया वैसे भी pharmacy factory of the world माना जाता है, तो फार्मास्यूटिकल्स को लेकर जो ईयू यहाँ पे एक्सेस नहीं दे रहा उसको लेकर भी काफी नाखुश है। सेकेंड जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है, यूरोपियन यूनियन बेसिकली ये चाहता है कि अगर हम लोग किसी प्रकार का fta साइन करते हैं तो India should accord the most favoured nation status to European Union under the Garb of the fta. लेकिन इंडिया इस चीज को लेके काफी क्लियर है कि अगर तो हम लोग नॉर्मल व्यापार कर रहे हैं तब तो मैं आपके साथ एमएफएन प्रोविजन को इंक्लूड करूंगा, लेकिन अगर हम लोग एक free trade agreement की बात कर रहे हैं, यानी कि अगर हम लोग इन्वेस्टमेंट ट्रीटीज की बात कर रहे हैं, तो इंडिया कभी भी एमएफएन के प्रोविजन को एक्सेस यहां पे इंक्लूड नहीं करता है, बिकॉज इसके चलते इंडिया के जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको काफी नुकसान झेलना पड़ जाता है। सो जब तक ये वाले इशू सॉल्व नहीं होंगे और इसके साथ और भी कई सारे मुद्दे हैं, जब तक वो सॉल्व नहीं होंगे तब तक शायद इंडिया EU fta आगे नहीं बढ़ पाएगा। बातचीत शुरू हो चुकी है, that is a positive sign, लेकिन ये वाले इश्यूज को एड्रेस करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। आप लोग क्या सोचते हैं इस डेवलपमेंट के बारे में, डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा दोस्तों, testbook आपके लिए लेकर आया है एक बहुत ही बेहतरीन इनिशिएटिव SuperCoaching का, जिसके चलते आप लोग अपने घर बैठ के using a single subscription India के टॉप UPSC इंस्टीट्यूट्स की मदद से अपनी तैयारी को शुरू कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, आपको इसमें सभी अपने ऑप्शनल्स के भी और बाकी जीएस के भी सभी लेक्चर्स और कोर्सेज अवेलेबल करवाए जाएंगे और इसमें आपको जो पेमेंट देनी होगी that is only 27,000 rupees per annum और इसमें आपको कोड लगाना होगा मेरा नाम, that is Anirudh. Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.